कृषि विधेयक जब कानून में तब्दील हो चुके हैं, तीनों कृषि विधेयकों को राष्ट्रपति ram nath kovind ने मंजूरी दे दी है। ये विधेयक इस तरह है। पहला विधेयक किसान उपज व्यापार एवं वाणिज्य संवर्धन एवं सुविधा विधेयक दो हज़ार बीस, किसान सशक्तिकरण एवं संरक्षण मूल्य आश्वासन अनुबंध एवं कृषि सेवाएं विधेयक दो हज़ार बीस, आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक दो हज़ार बीस, कृषि क्षेत्र में सुधार से जुड़े हैं तीनों विधेयक। इन विधेयकों का मकसद विनियमित मंडियों के बाहर कृषि उपज के बिक्री की अनुमति देना है, साथ ही किसानों को अनुबंध खेती की इजाजत भी देना है। अनाज, दाल, आलू, प्याज और तिलहन जैसे खाद्य पदार्थों के उत्पादन, आपूर्ति, वितरण को विनियमित करना है। तीनों विधेयकों का मकसद कृषि क्षेत्र का उदारीकरण करना भी है। बेचने की आजादी से किसानों को मिलेगी बेहतर कीमत। प्रधानमंत्री मोदी ने संसद में विधेयकों के पारित होने के बाद कहा था कि इससे करोड़ों किसानों को मिलेगी ताकत। मन की बात में भी पीएम मोदी ने कृषि विधेयकों को किसानों के लिए लाभदायक बताया था।
मिलिंद सोमन और रुजुता दिवेकर जैसी हस्तियां भाग लेंगी। कोविड उन्नीस महामारी के इस दौर में फिटनेस जीवन का एक महत्वपूर्ण पहलू बन चुका है। इस संवाद में पोषण, स्वास्थ्य और फिटनेस के विभिन्न पहलुओं पर ज्ञानवर्धक चर्चा की जाएगी। प्रधानमंत्री द्वारा चलाए गए इस जन आंदोलन का उद्देश्य फिट इंडिया संवाद के जरिए देश के नागरिकों को स्वास्थ्य की दृष्टि से फिट राष्ट्र बनाने की ओर ले जाना है। पिछले वर्ष से फिट इंडिया अभियान की शुरुआत के बाद देश भर में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया गया, जिसमें देश भर में विभिन्न वर्ग के लोगों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। करीब साढ़े तीन करोड़ से ज्यादा लोगों ने the Fit India Freedom Run, Plog Run, cyclothon, Fit India Week, Fit India School Certificate जैसे कई कार्यक्रमों में भागीदारी की है, जिसने इसे सच्चा जन आंदोलन बना दिया।
स्वयं की फिटनेस यात्रा के अनुभवों को साझा करेंगे। संवाद में विराट कोहली से लेकर मिलिंद सोमन और रुजुता दिवेकर जैसी हस्तियां भाग लेंगी। कोविड नाइन्टीन महामारी के इस दौर में फिटनेस जीवन का एक महत्वपूर्ण पहलू बन चुका है। इस संवाद में पोषण, स्वास्थ्य और फिटनेस के विभिन्न पहलुओं पर ज्ञानवर्धक चर्चा की जाएगी। प्रधानमंत्री द्वारा चलाए गए इस जन आंदोलन का उद्देश्य फिट इंडिया संवाद के जरिए देश के नागरिकों को स्वास्थ्य की दृष्टि से फिट राष्ट्र बनाने की ओर ले जाना है।
एवं वाणिज्य संवर्धन एवं सुविधा विधेयक दो हज़ार बीस, किसान सशक्तिकरण एवं संरक्षण मूल्य आश्वासन अनुबंध एवं कृषि सेवाएं विधेयक दो हज़ार बीस, आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक दो हज़ार बीस। कृषि क्षेत्र में सुधार से जुड़े हैं तीनों विधेयक। इन विधेयकों का मकसद विनियमित मंडियों के बाहर कृषि उपज के बिक्री की अनुमति देना है। साथ ही किसानों को अनुबंध खेती की इजाजत भी देना है। अनाज, दाल, आलू, प्याज और तिलहन जैसे खाद्य पदार्थों के उत्पादन, आपूर्ति, वितरण को विनियमित करना है। तीनों विधेयकों का मकसद कृषि क्षेत्र का उदारीकरण करना भी है। बेचने की आजादी से किसानों को मिलेगी बेहतर कीमत। प्रधानमंत्री मोदी ने संसद में विधेयकों के पारित होने के बाद कहा था कि इससे करोड़ों किसानों को मिलेगी ताकत। मन की बात में भी पीएम मोदी ने